फ्रेंचाइजिंग सिस्टम की, that is product और ट्रेडमार्क सिस्टम। आप अपनी बुक से इसका रेफरेंस ले सक लेंगे, वहाँ आप डिटेल में इसको पढ़ेंगे, ठीक है, तब आपको तमाम चीज़ें जो सी है बेटर वे में समझना समझ आएंगी, ठीक है। There are two types of the franchising system, that is product system and business format. Product और ट्रेडमार्क में क्या होता है बेटा कि आप जिन जस्ट फ्रेंचाइजिंग के थ्रू आप क्या करते हो, प्रोडक्ट या सर्विस जो सी है उनकी ख़रीदते हो, आप उनके प्रोडक्ट्स जो हैं वो वो ख़रीदते हो और उनको आकर बेचते हो, डिस्ट्रीब्यूशन का काम करते हो, ठीक है। लाइक आपके ये जो शोरूम्स होते हैं टोयोटा के, होंडा के, ये वो उनकी कार्स को लेते हैं, उनके व्हीकल्स को लेते हैं और आगे उनको सेल करते हैं उन्हीं के नाम से, that is Toyota, Honda, उनके लोगों के नाम से, उन्हीं के ट्रेडमार्क्स के नाम से, उन्हीं की गुडविल यूज़ होती है। ऑन the other side, ठीक है, बिज़नेस फॉर्मेट है कि आप उनके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को तो बेच रहे होते हो, साथ साथ उनका बिज़नेस फॉर्मेट भी फॉलो कर रहे होते हो। जैसे मैकडॉनल्ड है, ठीक है, आप जितने भी फ्रेंचाइजिंग बिज़नेस हैं, ठीक है, फ्रेंचाइजेज हैं सॉरी मैकडॉनल्ड की, वो तमाम की तमाम सेम रेसिपीज़ जो हैं वो इस्तेमाल करती हैं, ठीक है। At a time of the franchisee, वो उन फ्रेंचाइजिंग एग्रीमेंट, तो ये क्या होता है कि इनके स्टाफ जो है वो ट्रेनिंग लेकर आती है, ट्रेनिंग लेती है उनसे, ठीक है, ओरिजिनल मैकडॉनल्ड वालों से, it could be अब उनके जो भी फॉर्मेट सिस्टम होता होगा, ठीक है। बिज़नेस फॉर्मेट में क्या होता है कि आप उनसे ट्रेनिंग लेते हो, टैक्टिक्स सीखते हो, ठीक है, इंटेलेक्चुअल जो है वो भी टैक्टिक्स सीखते हो कि आप लोगों ने किस तरह अपने कस्टमर्स को हैंडल करना है, किस तरीके से आप लोगों ने अपना बिज़नेस को चलाना है, ठीक है। तो बिज़नेस को भी और कस्टमर्स की डीलिंग, हैंडलिंग, तमाम किस्म की जो है वो इंफॉर्मेशन वो आपको फ्रेंचाइज़र देता है और उसी के अकॉर्डिंगली फ्रेंचाइजेज चलती हैं, ठीक है। तो ये दो टाइप्स हैं फ्रेंचाइजिंग की, ठीक है बेटा। इसमें आप अपनी बुक में से इसकी जो है वो ये टॉपिक्स जो से हैं इनको रिवाइज़ कीजिए और जो आपको कोई भी क्वेरी होती है, कोई भी क्वेश्चन होता है तो you are free to ask me. Thank you.